नमस्कार दोस्तों आज हम आये हुए हमारे सोयविन के खेत पे जो 20-34 का पूरा ये खेत है इसमें हम दिखाएंगे किस प्रकार से 20-34 में अभी जो फली लगने का समय चल रहा है किस प्रकार से फलिया इसमें लगी हुई है दोस्तों तो सबसे पहले हम बात करें कौन सी वेरा नहीं और अभी इस बार थोड़ा अच्छे के इतमें लगाए जहां पर गलने की समस्य नहीं है तो चलिए मैं आपको दिखा देता हूं कोई साभी एक पेड निकालता हूं मैं इसमें से और एक उसमें टोटल फलिया हम काउंट करेंगे तो यह वाला पोधा मैंने निकाला तो शलिया उल्मॉस्ट बिल्कुल चार इंच के उपर से फलिया लगना स्टार्ट हो गई है फलिया लगने की बात करते दो या तीन मैं तो टोटल गीन लेता हूं एक दो तीन चार पांच छे सात आठट नो दस ग्यारह बारह तेरह चाहुदा पंदरह 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 49, 40, 41, 42, 43, 45, 45 तो टोटल 45 फलिया इसमें 45 फलियों में दाने की बात करते हैं तो कुछ में 3 हैं कुछ में 2 हैं 3 और 2 का जादा तर फलिया इसमें हैं यह पूरा देख सकते हैं उपर से लेके नीचे तक पूरी फलिये से लेती हैं तो जादा तर टीन ही हैं कुछ दो के भी हैं बाकिस की बात करते हैं हमने एक बिगा में करीब 27-28 किलो स्वेविन डाली थी तो दोस्तों यह हमारी 24 थी जब इसका उत्पादन होगा तो देखते हैं कितना उत्पादन हमें देखने को मिलता है अभी तक इसमें सिर्फ दो बार दवाई का इस पर इस पर किया है और इसके अलावा खाद तो बिल्कुल भी नहीं दिया में ना इडिया ना यूरिया और किसी प्रकार का खाद हमने दिया नहीं यह सिर्फ दो बार दवाई का इस पर जरूर इसमें किया है दोस्तों तो बस